कितना अच्छा मसाला लगाया, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। ये देखिए, ये काम करके चले गए हैं। ये जो पूरा का पूरा जो देख रहे हैं आप, ये सारा इन्होंने अपनी तैयारियां कर ली है। अब बात करें तो करें किससे करें, क्योंकि जो यहाँ के जो, अ, मजदूर थे, लेबर थी या जेई थे, यहाँ पे अभी कोई भी नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश भारद्वाज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल YPB NEWS पर। दोस्तों, इस समय हम मौजूद है सामन चुंगी रोड पे, जो कि रोड सीधा हिसार और सिरसा से और दिल्ली से जुड़ा हुआ रोड है। दोस्तों, हमने पिछले दो महीने पहले हमने एक न्यूज़ जो खबर यहाँ की दिखाई थी, इस रोड के ये हालात है कि डेढ़ साल से इस रोड की कोई सूद नहीं ले रहा था। जब हमने खबर दिखाई तो उसका असर ये रहा कि रोड बनना स्टार्ट हुआ और यहाँ का काम स्टार्ट हुआ कि ये एक छोटी सी पुलिया बननी स्टार्ट हुई। और जब हम न्यूज़ दिखा रहे थे, ये खबर दिखा रहे थे, तो हमने आपको पहले ही बताया था कि जिस तरह से इसमें मटेरियल यूज किया जा रहा है, ये पुलिया शायद दो महीने भी ना चले। और उस पुलिया की आज हालत ये है कि झरझर होके गिर रही है। सारा मटेरियल जो लगाया था आप देख रहे हो, हाथ लगा रहे हैं तो हाथ के साथ सारा का सारा मटेरियल जल रहा है। और कल हालात ये थे पुलिया के, ये पुलिया यहाँ से टूट चुकी है। यातायात जो साधन यहाँ से निकल रहे थे, मैं मेरे साथी कैमरामैन से कहूँगा एक बार नीचे आके इसी की वीडियो बनाई जाए और दिखाया जाए क्या हालात है। सरिये जो है, दो चार सरिये लगाए गए थे, वो सरिये भी दिखाई देने लग गए। ये पुलिया जो कल टूटी, इस पुलिया के अंदर जो मटेरियल यूज हुआ है, इतना घटिया किस्म का मटेरियल यूज हुआ है, लेकिन प्रशासन अधिकारियों पर इसका कोई असर नहीं, ना ही इस तरफ किसी का भी ध्यान है। अगर कोई बड़ा हादसा होता, इसका जिम्मेदार कौन होता? आम जनता का पैसा जो है, टैक्स का पैसा, वो यूज किया जाता है। और बार-बार हर जगह हम देखते हैं एक से एक बड़े हादसे होते हैं, उसके बाद जो है प्रशासन अधिकारी ठेकेदार जो है वो सोए रहते हैं, वो जागते नहीं हैं। अब ये देख रहे हो जो पुलिया टूटी थी, अब दोबारा फिर से पुलिया बनाई जा रही है। और अभी पुलिया कल की ये हालत है कि पुलिया सारी की सारी टूट चुकी है, उसके बावजूद मैं दोबारा दिखाऊं तो अब ये देखिए, अगर इसके सैंपल भरे जाए तो क्या अधिकारी है जो वो फंसने नहीं चाहिए, ठेकेदार है उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। और जो मसाला जो अब डाला जा रहा है इसके अंदर भी मैं दिखाऊं, सिवाय सीमेंट के अलावा, सिवाय सीमेंट के अलावा इसमें कुछ मिलाया नहीं जा रहा ढंग से। क्या दोबारा फिर से कार्रवाई नहीं होगी? फिर से ये पुलिया नहीं टूटेगी? अब इसका जिम्मेदार कौन होगा, ठेकेदार या फिर वो अधिकारी जो कुर्सियों पर बैठे हैं, अपने कमरे से बाहर नहीं निकल रहे, कोई देख रेख नहीं कर रहे। लेकिन जनता का टैक्स का जो आम आदमी का जो पैसा है वो इसी तरह खराब होता रहेगा, किसी पर कोई असर नहीं होगा। तो मेरे साथ ये साथी जुड़े हुए हैं, उनसे जान लेते हैं कि क्या हालात है। और पिछले दो महीने से मैं बता दूं रोड बढ़ता है, लेकिन पिछले दो महीने से काम स्टार्ट हुआ है, आज फिर वहीं जीरो पर आकर जो है काम रुक गया है। नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार भाई।
भाई साहब, क्या लगता है इस तरीके से जिससे काम हो रहा है, क्या ये काम जो है डेढ़ दो तीन साल पाँच साल में पूरा हो पाएगा?
मेरे को तो लग नहीं रहा ये काम पाँच साल भी पूरा हो जाएगा। सरकार आती रहेंगी जाती रहेंगी, कोई फ़ायदा नहीं है। अधिकारी भी यहाँ पे आते जाते हैं लेकिन सब आश्वासन देते हैं। पिछले दो ढाई महीने से ये पुलिया काम चल रहा है और इसमें जो मटेरियल यूज हुआ है वो बहुत ही घटिया क्वालिटी का यूज हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि इसके सैंपल भरवाए जाएँ, चेक करवा जाए कौन सा मटेरियल लग रहा है, कौन सी इसमें सीमेंट लग रही है। मतलब पिछले तीन चार दिन से तो ऐसा काम हो रहा है यहाँ पे, मतलब लोग रात को आते हैं तो गड्ढे में गिर जाते हैं सीधे, पुलिया नीचे धस गई है पूरी की पूरी। तो हम भी कई बार देखते हैं यहाँ पे उठाने आते हैं भाई, पानी भी आगे भरा हुआ है, हम बहुत परेशान हो रखे हैं यहाँ से कम से कम भी डेढ़ साल थे। लेकिन ये पुलिया जब से बनी है इसका भी कोई अच्छा से समाधान नहीं हो रहा यहाँ पे रोड का।
और घने परेशान हो
अब मैं आपको बता दूं, जो ये रोड जो पुलिया की बात है, हालांकि रोड जो है प्रशासन थोड़ा सा नींद से जागा, आगे जो है पत्थर डाले गए, रोड बनाने का काम स्टार्ट हुआ है, लेकिन जब जो काम स्टार्ट पहले से काम जो हो रहा है वही अच्छे से नहीं हो रहा, तो जो रोड का काम स्टार्ट किया जाए वो कैसे पूरा हो पाएगा? तो अधिकारी जो है, मैं उनसे अपनी तरफ से भी बोलना चाहूँगा कि कुर्सियों को छोड़कर एक बार इस रोड पे आके इसका सैंपल भरे, फिर पता चलेगा कि ठेकेदार जो है किस तरीके से काम कर रहा है। अभी हमने एक नंबर डायल किया था ठेकेदार का, तो फोन उठाया और साहब मना कर दिया हम सामने नहीं आएंगे। तो भाई साहब है वो बता रहे हैं, क्या नाम बता रहे हैं?
अमरजीत राठी हैं कोई यहाँ की, इसकी देख रेख करते हैं रोड की, और ठेकेदार यहाँ कोई और है। तो
तो अभी अभी फोन किया था तो क्या क्या जवाब दिया?
तो उन्होंने फ़ोन पिक नहीं किया अभी।
तो अब सुन रहे हो, फोन जो है पिक नहीं किया और यहाँ से जो है मजदूर लगे हुए थे वो भी अपना सामान छोड़कर वो भाग चुके हैं।
नालों की सफाई के लिए भी हमने दो महीने पहले बोला था, लेकिन अब तक कोई अधिकारी नहीं आया है। नाले बिल्कुल ब्लॉक हो चुके हैं और रोड के ऊपर पानी पानी भरा रहता है सारा दिन। सीवर हैं वो ब्लॉक हो चुके हैं। मैं चाहता हूँ कि मतलब पहले पानी की सप्लाई यहाँ से निकाल ली जाए, सीवरेज खोले जाएं, उसके बाद ये काम स्टार्ट किया जाए, नहीं तो ऐसे ही ख़राब रहेंगे।
एक और एक और भाई जो हमारे साथ है जी, आप क्या कहना चाहोगे?
वो सर सर ये जो पहले पुल पुलिया बन बनाई थी इसमें इतना नकली मटेरियल सीमेंट नकली रेती रोड़ी नकली सब ठेके ठेके ठेकेदार भी नकली है। ठेकेदार भी नकली है। दे देख लो आप ये पुल पुलिया का हाल देख लो ये ये फोड़ के देख लो आप। ए, ये पुलिया जो बनी है ये जो ये बनी है ये देखो आप।
आप देख रहे हो किस तरीके से यहाँ की आम जनता में गुस्सा है, वो रोड को फोड़ फोड़ के दिखा रहे हैं कितना घटिया मटेरियल यूज किया।
ये ये अथोड़ हथौड़ी से फूट रहा है ये।
अगर इसके इसके बावजूद भी अगर कोई कार्रवाई नहीं होती फिर तो कहीं ना कहीं प्रशासन जो अधिकारी है वो भी शक के दायरे में आते हैं कि उनकी मिली भगत से ये काम तो नहीं हो रहा।
हाँ सही सही बात है।
तो अब जो यहाँ पर मिस्त्री काम कर रहे थे, वो मिस्त्री आए। जी भाई साहब, आप काम कर रहे हो यहाँ पे?
भाई साहब मैं तो आज ही आया हूँ।
आज ही आए हो।
हाँ जी।
क्या लगता है जिस तरीके से पहले काम हुआ है, जो मटेरियल यूज किया, लगता है इस तरीके से पुलिया जो है टिक पाएगी?
पहले जो लगा देख उसका तो मेरे को पता नहीं, जो मैंने अब लगाया है वो ओके है। हाँ।
ओके, इसमें क्या कितना मटेरियल आपने किस हिसाब से मटेरियल लगाया एक बार बताओगे? इसके अंदर जो सीमेंट के अलावा मेरे ख्याल से अभी भी जो है अच्छे से इसमें मसाला दिखाई नहीं दे रहा, क्या लगता है किस क्या क्या मटेरियल ओरिजिनल है?
ये ओरिजिनल माल है भाई।
कितने दिन चल पाएगा ये?
ये नहीं महीना तो नहीं, ये पाँच छः साल आराम से निकाल देगा।
पाँच छः साल निकालेगा।
हाँ।
और और ये जो है ये मटेरियल जो पहले लगा हुआ लगता है ये मटेरियल सही है? सही नहीं है, मानते हो? मिस्त्री हो, आपको तो नॉलेज है, तो कार्रवाई होनी चाहिए ना ये जो लोगों ने जिन लोगों ने ठेकेदारों ने ये काम किया है, होनी चाहिए ना कार्रवाई, मानते हो?
हाँ ये तो बात सही है आपकी। हाँ बिल्कुल हाँ।
हमारे साथ जो है रोडवेज जो बस स्टैंड है यहाँ पे, महम बस स्टैंड जो है वहाँ पे कैंटीन की हुई है। इतने परेशान ये हो चुके हैं कि इनको खुद आकर देखना पड़ा कि आखिर हो क्या रहा है, बस इस बस स्टैंड के ऊपर आ क्यों नहीं रहे। जी भाई साहब,
हमारा कहना ये है कि रोडवेज जो विभाग है, परिवहन मंत्रालय है, अन्य जो विभाग हैं, हमें ये कहना है कि ये रोड जल्द से जल्द ठीक कराया जाए। जो छोटे छोटे बिजनेसमैन हैं, जिम होया, क्लब होए, अन्यथा कोई भी बिजनेस होया, इसके कारण शायद ठप पड़े हैं। हम अनुरोध करते हैं हरियाणा सरकार से और परिवहन विभाग से इस रोड का तत्काल ही कार्यक्रम चालू किया जाए। क्यों? परिगत अभी दो दो छः महीने पहले ये किया गया था और ये फिर टूट गया। ऐसे क्या मटेरियल इसमें यूज़ किया जाता है कि ये दो महीने नहीं चलती है? सरकार की क्या पॉलिसी है? क्या जनता परेशान होने के लिए ऐसे काम किया जाता है? जनता भी दुखी है। आर पड़ोस की जितनी गलियाँ हैं ये, इनसे पूछो इनका क्या हाल है। ये देखिए क्या है, पुलिया तो बना दी गई है लेकिन यहाँ निकासी नहीं है। ये सरकार से हम पूछना चाहते हैं किस आदमी को टेंडर दिया गया? अगर पानी की अगर नाली बनाई जाती है तो उसके पहले निकासी ढूंढी जाती है। ये नहीं कि पुलिया बना दिया जाए और पानी बंद कर दिया जाए। ये हमारा बिजनेस इससे ठप है। और जितने भी
आप जो आप जो है बस स्टैंड के ऊपर क्या आपकी कैंटीन?
बस स्टैंड के ऊपर हमारे एक कार्यकर्ता है, काम करते हैं। बस स्टैंड के अंदर कैंटीन है, बसों की दिक्कत हो रही है जाने में और सुबह से कई गाड़ी वापसी गए हैं जिसमें हमारा काम बंद हो चुका है और हम उसके देखने के लिए आए हैं कि ये कारण क्या है जिसके कारण हमारे पास बस नहीं आ रही है। मैं सरकार से फिर अनुरोध करता हूँ कि जल्द से जल्द इसको ठीक कराया जाए।
बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, करोड़ों रुपए खर्च किया है, उसके बावजूद जो है, जो है आप देख रहे हो जीरो पे जो रिजल्ट होता है, किस तरीके का मटेरियल यूज किया जाता है, लोग मरते हैं, किसी को किसी की कोई परवाह नहीं। अब ये देख नाले जो बनाने की जो पानी की निकासी के लिए बात थी, मेन मुद्दा जो यहाँ के पिछली वीडियो में जो हमने दिखाया था उसमें कह रहे थे कि पानी की जो निकासी है वो हो जाए, हमें रोड से कोई मतलब नहीं है। इतने परेशान यहाँ के लोग हो चुके थे, लेकिन नाले अब जो कि तो भरे हुए हैं। जी सर,
नमस्कार सर, आपके YPB NEWS के माध्यम से कुछ हमारी हेल्प हो, हो पाई। फिर भी मेरे को ये लग रहा है कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है, बिल्कुल नकली माल यूज हुआ है इसमें। ये दो महीने भी नहीं चलेगा, इसी माल ऐसा यूज किया गया है। और इसमें देख लो बिल्कुल नकली यहाँ से दिन रात भारी भारी साधन रोडवेज़ वगैरह सारे
दो महीने पहले तो हमने जो खबर दिखाई थी उसमें पहले ही बताया था कि मटेरियल जो इतना घटिया यूज़ किया गया है ये एक दो महीने से ज़्यादा निकाल नहीं पाएगा। अब ये पुलिया टूट चुकी है, अब दोबारा फिर उसी तरीके से काम हो रहा है।
पहले ही टूट ये ऐसा नहीं लग रहा कोई गवर्नमेंट का काम है, ऐसा लग रहा है कोई जैसे सामूहिक मिल के काम कर रहे हैं, छोटा मोटा काम चलाना है, अपने गली की ढाल यूज़ कर रहे हैं। ये नहीं पता कि पूरे हरियाणा सिरसा वाला बाईपास है, पुराना बाईपास, सबसे ज़्यादा साधन यहीं से जाते हैं, बाज़ार से नहीं जाते, मेन बाज़ार से। और इसको तो बिल्कुल अच्छा मज़बूत बनाना चाहिए इस हिसाब से, ये तो चोट रोडवेज़ वगैरह चोट धसने का भी खतरा हो सकता है, जान मान की भी हानि हो सकती है। ये देख के काम यूज़ करना चाहिए। और ये नाले वाला बात, नाला वाला तो काम किया ही नहीं इन्होंने, घर के सामने ऐसे कैसा पानी यो का नो है, घर से निकलने के चोर हो रहे हैं, हम कैसे यहाँ से निकले, कैसे सीवर ब्लॉकेज, सीवर के बारे में देख ही नहीं रहे।
तो दोस्तों
बारिश अभी, बारिश का मौसम अभी आया नहीं, बारिश का मौसम आएगा तब क्या होगा।
तो दोस्तों अब तो ये लग रहा है ना तो आम जनता की जो है सुनवाई करना चाह रहे प्रशासन अधिकारी और ना ही हमारी खबर जो पहुँच रही है अधिकारियों के पास उसको भी देख के जो अनदेखा कर रहे हैं, जिसके कारण से आज फिर दो महीने बाद भी जितना काम हुआ था वो फिर से ज़ीरो लेवल पे आ गया है। तो मेरी जो यहाँ के एसडीएम जितने भी बड़े बड़े अधिकारी हैं उनसे यही कहना है कि जल्द से जल्द यहाँ पर पहुँचे और जो है जनता की है जो वो आवाज़ सुने और इस काम को अच्छे ढंग से पूरा कराया जाए ताकि लोगों का जो है रास्ता खुल सके और लोग जो है यहाँ से आसानी से निकल सके।
इसका तो निरीक्षण भी नहीं किया जा रहा है। इसको यदि हमारे जो अफसर हैं, जो काम हो रहा है, इसका निरीक्षण करना चाहिए, देखना चाहिए किस लेवल पे काम हो रहा है। ये घटिया मटेरियल यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे तो खतरा ही है बिल्कुल। ये इससे बनाने का तो कोई मतलब ही नहीं हुआ, इसे नहीं बनाते हो तभी ठीक था। आने होने का तो खतरा नहीं रहता। ये दस दिन के अंदर ये पुलिया टूट गई, बता क्या करे इसमें।
तो अब जो है जनता की यहाँ के जो आम लोग हैं उनकी तो सिर्फ यही मांग है कि एक बार यहाँ की जो है जो मटेरियल यूज़ किया जा रहा है उसकी जांच हो जाए जाए तो अच्छा रहेगा ताकि फिर से दोबारा जो ये पुलिया या जो रोड का काम हो रहा है वो अच्छे से बन सके। जी क्या कहना था?
ये रोड है ये बहुत ही घटिया है। यहाँ से हम साइकिल लेके जाते हैं हमारे को डर लगता है कभी ये गिर ना जाए।
जी जी।
हमारी साइकिल कई बार धस चुकी है यहाँ पर।
जी जी जी।
आप पहले भी देख सकते हो पीछे की ओर जब भी यहाँ बारिश आती है तो इतना ज़्यादा पानी भर जाता है कि साइकिल तो छोड़ो गाड़ी भी निकलना मुश्किल हो जाता है।
जी जी। धन्यवाद, बने रहिएगा हमारे साथ।